सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे BANK OF BARODA ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए। कैसे हैं तो चलिए जानते हैं डिटेल में और क्या कुछ अनाउंस हुआ है। अनाउंसमेंट की बात करें तो साढ़े सात रुपये साठ पैसे के आसपास का कंपनी ने डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है। तो चलिए भाई इसकी जो डेट वगैरह वो यहाँ पर आप लोग देख लेना वीडियो को पॉज करके भाई, ठीक है। तो चलो अब देख लेते हैं इसके जो रिजल्ट्स है वो कैसे है और उसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ऑल फिगर रुपीज़ लाख में रखिए, करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर क्वार्टर हंड्रेड और ये आपको ट्वेल्व मंथ हंड्रेड। तो चलिए देखते हैं टोटल इनकम। तो टोटल इनकम जो हमें देखने को मिली अभी अब की बार वो है तीन लाख सैंतीस हज़ार सॉरी ती, तीन करोड़ सैंतीस लाख तैंतीस लाख सतहत्तर हज़ार चार सौ सतासी लाख की। अगर करोड़ में कन्वर्ट करो तो बनता है अभी तैंतीस हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में था अभी इकतीस हज़ार चार सौ पंद्रह करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो वहाँ पर उनतीस हज़ार तीन सौ बाईस करोड़ की इनकम थी। यानी कि ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर दोनों जगहों पर जो इनकम है वो हमें इंक्रीज होते हुए नजर आई है। और इंटरेस्ट से जो अर्न किया है वो यहाँ पर आप लोग देखोगे वहाँ पर भी हमें जो ना भी इसके रिवेन्यू में जंप देखने को मिला है। इसके बाद ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में भी आप लोग देखोगे लगभग निन्यानवे हज़ार छः सौ चौदह करोड़ से जो इनकम है वो एक लाख सत्ताईस हज़ार दस करोड़ पर पहुँची है, एक सौ एक करोड़ पर पहुंची है। तो काफ़ी अच्छी भाई इनकम ओवरऑल काफ़ी अच्छी होते हुए नजर आई है। उसके बाद देखोगे एक्सपेंडिचर यानी जो खर्चे रहे हैं, तो अब की बार बैंक ने कितने खर्चे किए हैं अभी वो यहाँ पर देख सकते हो पच्चीस हज़ार छः सौ अड़सठ करोड़ के इस क्वार्टर में, जबकि प्रीवियस में चौबीस हज़ार चार सौ करोड़ के, जबकि प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में इक्कीस हज़ार दो सौ उनचास करोड़ के। ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर इसके एक्सपेंस भी बढ़े हैं भाई, लेकिन अब की बार जो रिवेन्यू है एक्सपेंस से फिर ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है। लेकिन कितना प्रॉफिट है चलिए देखते हैं। उससे पहले आप लोग देखोगे प्रोविज़न, जो प्रोविजन हमें अब की बार देखने को मिली है वो कैसी है, वो अभी तेरह सौ एक करोड़ की, ठीक है, जबकि प्रीवियस में क्या थी छियासठ सौ तिरसठ करोड़ की और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करो वहाँ पर चौदह सौ बीस करोड़ की थी। तो क्वार्टर को सॉरी छः सौ छियासठ करोड़ की थी प्रीवियस क्वार्टर में, छः सौ छियासठ करोड़ की। तो प्रीवियस क्वार्टर से भी इंक्रीज हुई है और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करो वहाँ से प्रोविजंस टूटे हैं, ठीक है। और अब की बार जो इसका प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड अगर बात करें तो अब की बार जो प्रॉफिट हुआ वो चार हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ का, प्रीवियस में चार हज़ार पाँच सौ उनहत्तर करोड़ उनासी करोड़ का था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार हज़ार सात सौ पैंतालीस पचहत्तर करोड़ का, यानी कि ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर दोनों जगह पर इसके जो प्रॉफिट्स हैं उसमें भी जंप देखने को मिला। अर्निंग पर शेयर देखोगे भी नौ रुपये पैंतालीस पैसे, प्रीवियस में आठ छियासी था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में नौ रुपये तेईस पैसे। तो ये इसकी अर्निंग पर शेयर है। N P A, gross N P A, उसके अंदर कैसा परफॉर्मेंस है, तो नेट एन पी ए आप लोग देखोगे आपके बार सात हज़ार दो सौ तेरह करोड़ के हैं, जबकि प्रीवियस में सात हज़ार दो सौ आठ करोड़ के थे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे वहाँ पर आठ हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ के। Year to year net NPA में गिरावट है, But quarter to quarter net NPA में हमें थोड़ा बहुत जंप देखने को मिला है। उसके बाद आप लोग देखोगे भी इसके जो ग्रॉस एनपीए वहाँ तो इकतीस हज़ार आठ सौ तैंतीस करोड़ के रहे हैं। प्रीवियस क्वार्टर में बत्तीस हज़ार तीन सौ सत्रह करोड़ के थे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में छत्तीस हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ के। तो ईयर टू ईयर और quarter to quarter gross NPA में गिरावट है, तो ये अच्छी बात है। उसके बाद आप लोग डेट टू इक्विटी रेशो है, ये हमें जो ना अभी प्रीवियस के मुकाबले तो इंक्रीज होते हुए नजर आ रहा है भाई, ठीक है। और वहीं आप लोग देखोगे इसके जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है ये कैसी है, प्रीवियस के मुकाबले कम है, यहाँ पर देख सकते हो। और profit margin sorry operating profit margin जो देखने को मिल रही हैं वो यहाँ पर देख सकते हो, जो प्रीवियस क्वार्टर के मुकाबले इंक्रीज, लेकिन प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे वहाँ से कम है। तो ये इसके रिजल्ट्स है। तो देखो भाई क्वार्टर वन क्वार्टर वैसे इस प्रॉफिट्स के मामले में सही देखने को मिल रहा है, लेकिन अब डिस्कस करते हैं अभी इसका जो एस्टिमेटेड है उससे कैसा रहा है। तो यहाँ पर आप लोग देखो BANK OF BARODA के शेयर में ज़बरदस्त फॉल देखने को मिला है अभी रिजल्ट के बाद, और इसके जो देखने को मिल रहे हैं हमें जो नेट एनपीए उसमें इजाफा होना क्वार्टर वन क्वार्टर बेसिस पर, एक तो वो कारण है। और उसके बाद आप लोग देखोगे इसके जो एस्टिमेटेड रिवेन्यू वगैरह थे उससे रिजल्ट्स के ऊपर कितना प्रभाव देखने को मिला, चलिए वो और यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो भी जो अर्निंग पर शेयर एक्सपेक्ट किया गया था वो था लगभग आठ रुपये साठ पैसे, लेकिन आया कितना है, आया है नौ पैंतालीस। यानी कि आप लोग देखोगे अर्निंग पर शेयर और जो इसका रिवेन्यू इसके मामले में तो यहाँ पर बीट हुआ है, लेकिन रिजल्ट ख़राब कहाँ पर आए हैं ये मुझे भी नहीं समझ में आ रहा भाई, क्योंकि देखो नंबर्स के मामले में सही है, हाँ अंदर कुछ खामियां हो सकती है, हमने डीप में इसको पूरा डिटेल में एनालिसिस भी नहीं किया है, ठीक है, हमने सिर्फ सिर्फ नंबर देखे हैं। तो नंबर्स के बाद स्टॉक में यहाँ पर ज़बरदस्त फॉल देखने को मिल रहा है। और बाकी देखो भी नेट एनपीए में जो इजाफा हुआ ना क्वार्टर वन क्वार्टर बेसिस पर, ये एक कारण हो सकता है। And thank you for watching the video.